ओके सो गाइस मैं फ्लिपकार्ट पर स्क्रॉलिंग कर रहा था और मेरी नजर गई इंटेक्स की तरफ से आने वाले इस आरजीबी Gaming keyboard और माउस के कॉम्बो पर। तो सबसे पहले मैंने इसकी प्राइस देखी तो यार मैं प्राइस देखकर शौक हो गया, ओनली 500 रुपीज। 500 रुपीज में हमें Gaming keyboard और माउस का कॉम्बो मिलता है इंटेक्स की तरफ से, जो काफी यहां पर देखने में तो अच्छा लग रहा था। तो मैं जल्दी से गया रिव्यूज में और रिव्यूज जब चेक किए तो यार बहुत सारे पॉजिटिव रिव्यूज मैंने देखे, तो मुझे लगा कि यार आपको भी इसका Review करके जरूर से बताना चाहिए, इसकी क्वालिटी किस तरह की देखने को मिलेगी। सभी कुछ आज के इस वीडियो में इंटेक्स की तरफ से आने वाले इस Gaming keyboard और माउस के कॉम्बो का हम कंप्लीट unboxing and Review करेंगे। सो इसको मैंने उसी टाइम ऑर्डर कर दिया था और फाइनली ये मुझे डिलीवर्ड हो चुका है। तो चलिए यार जल्दी से बिना बातें ज्यादा किए हुए इसको ओपन करते हैं और यहां पर आ चुका है हमारा Gaming keyboard माउस का कॉम्बो जो कि आता है इंटेक्स की तरफ से और कुछ इस तरह का बॉक्स हमें देखने को मिलता है। सो जैसा कि यहां पर मेंशन है wired gaming keyboard and mouse combo. So package को ओपन करने के बाद में यहां पर है हमारा keyboard और यहां पर है माउस। जल्दी से इसको बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने के बाद में सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। उससे पहले हम हमारे माउस को भी बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं इसको। चलिए फिलहाल के लिए रख देते हैं साइड में क्योंकि बॉक्स बिल्कुल खाली हो चुका है, बॉक्स में और कुछ भी नहीं है। तो यहां पर आ चुका है हमारा keyboard बाहर, जिसका फर्स्ट लुक देखने में तो काफी इंप्रेसिव लग रहा है। काफी स्लिम और स्लिक डिजाइन यहां पर आपको देखने को मिलती है जो कि काफी मिनिमल है। इसकी बॉर्डर सब अगर आप देखेंगे तो यार ये बटन टू बटन कट है, मतलब यहां पर आपको एक्स्ट्रा कुछ भी यहां पर नहीं मिलता है। ओनली यहां पर जितने बटन है उतना ही पार्ट आपको यहां पर कवर मिलेगा। उसके अलावा जो keyboard है वो देख सकते हैं पीछे से कुछ इस तरह का दिखता है, जिसमें यहां पर कुछ एडजस्टेबल बटन्स भी दिए गए हैं जिससे कि आप यहां पर इसको यूज कर सकते हैं। उसके अलावा इस keyboard में सबसे पहले यहां पर इंटेक्स की बड़ी ब्रांडिंग मेंशन है और यहां पर अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें और बटन रिस्पॉन्स की बात करें तो देख सकते हैं इसके बटन्स यहां पर ओनली इसी में आपको जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स होते हैं उसी की जो यहां पर साउंड निकल कर आता है। उसके अलावा बाकी जो बटन है वो एकदम साइलेंट है, तो यहां पर आपको इसका ध्यान रखना है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का साउंड आता है जब इसके बटन्स को आप प्रेस करेंगे तो ये एकदम साइलेंट है। ओनली यहां पर स्पेस बार में ही जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स का साउंड होता है वो आपको सुनने को मिलेगा। तो यहां पर इसको रख देते हैं साइड में। उसके अलावा यहां पर है हमारे पास माउस, जिसकी बिल्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो यार ये देखने में थोड़ा चीप लगता है क्योंकि चीप क्वालिटी का प्लास्टिक यहां पर यूज किया गया है और बहुत लाइट वेट है, मतलब बहुत ज्यादा ही लाइट वेट है ये माउस। और इसका जो यहां पर देख सकते हैं स्क्रॉलिंग है ये भी बिल्कुल प्लास्टिक का है, यहां पर कोई भी रबर ग्रिप नहीं मिलती है। तो यहां पर इसकी क्वालिटी मुझे इतनी ज्यादा अच्छी नहीं लग रही है। और यहां पर भी इंटेक्स की ब्रांडिंग मेंशन है, आ, लेकिन यहां पर अगर इसके डिजाइन की बात करें तो डिजाइन तो यार इंप्रेसिव है। और इसके अगर केबल की बात करें तो देख सकते हैं कुछ इस तरह की केबल मिलती है जो कि डिसेंट है, बहुत ज्यादा अच्छी तो नहीं कह सकते लेकिन ठीक है, इतनी ज्यादा खराब भी नहीं मिलती है। और यहां पर इस keyboard की भी जो केबल है वो भी लगभग सिमिलर मिलती है, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की फ्लैट यहाँ पर केबल देखने को मिलती है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसकी क्वालिटी आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलने वाली है। तो ये है पैकेज जिसमें हमें इंटेक्स की तरफ से ये keyboard और माउस का कॉम्बो मिलता है ओनली 500 रुपीज में यार, जो आ, काफी इंप्रेसिव बात है। तो जल्दी से इसको ऑन करते हैं और ऑन करने के बाद में इसके लाइट्स और इसके फीचर्स वगैरह देखते हैं कि हमें इसको लगाने के बाद में किस तरह का लुक मिलने वाला है, किस तरह की लाइट्स है, क्या क्या फंक्शंस है, सभी हम अब लगाकर इसको देखते हैं। तो चलिए इसको अटैच करते हैं और दिखाता हूं आपको कि लगने के बाद में यहां पर इसका लुक किस तरह का आपको देखने को मिलने वाला है। सो गाइस देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर मैंने इसको अटैच कर दिया और अटैच करने के बाद में यहाँ पर इसकी लाइट्स का कुछ इस तरह का इफेक्ट देखने को मिलता है। अब सबसे पहली बात तो फर्स्ट टाइम जब आप इसको अटैच करेंगे तो ये ऑन नहीं होगा, इसको आपको ऑन करना होगा। और ऑन करने के लिए सिंपल यहाँ पर एक बटन है स्क्रॉल लॉक, जिसको आप प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा और ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ से जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस लाइट को आप ऑन और ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर इसके आरजीबी लाइट्स की, तो यार देखिए ये जो लाइट्स है वो ऐसे ही रहती है, ब्लिंक भी नहीं करती है, ना ही यहाँ पर कोई और फीचर मिलते हैं। मतलब लाइट्स इफेक्ट जो आपको देखने को मिल रहा है ये ऐसा ही रहेगा, ना तो लाइट चेंज होता है, ना ही कलर चेंज होता है और ना ही ये ब्लिंक करती है और ना ही यहाँ पर कोई और फीचर मिलता है इसको लाइट्स के रिगार्डिंग। अब इस keyboard की गाइस मुझे एक बात काफी अच्छी लगी है कि यहाँ पर आपको जो फंक्शन बटन्स हैं उसमें यहाँ पर आपको एडिशनल फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको home, email, search, music, fast forward, rewind और यहाँ पर आपको वॉल्यूम के भी ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जो कि काफी यूजफुल है और आप इसको एक्चुअल में यूज कर सकते हैं। अब इसका यूज मैं आपको दिखाता हूं। देखिए जैसे आप यहाँ पर फंक्शन प्लस यहाँ पर कोई भी एक जैसे बटन सेलेक्ट करते हैं म्यूजिक वाला, तो ये आपको वीडियो वाले फोल्डर में ले जाएगा डायरेक्टली। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप डायरेक्टली वीडियोस वाले फोल्डर में आ चुके हैं। उसके अलावा यहाँ से आप बैक करते हैं, बैक करने के बाद में जैसे ही आप यहाँ पर फंक्शन के साथ में वॉल्यूम प्लस को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम को बढ़ा और घटा सकते हैं। तो ये फीचर मुझे इसका काफी यूजफुल लगा है, जो कि आपके भी काफी काम आ सकता है। उसके अलावा यहाँ पर अगर माउस की बात करें तो देख सकते हैं माउस में यहाँ पर जो कलर्स है वो चेंज होते हैं और कुछ इस तरह की लाइट्स आपको देखने को मिलती है, जो देखने में यार काफी अच्छी ग्लो करती है। उसके अलावा यहाँ पर इसका भी रेस्पॉन्स मुझे देखने में ठीक ही लग रहा है। यहाँ पर आपको यूज करने में किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसका क्लिक्स भी आप देख सकते हैं, क्लिक्स भी बिल्कुल स्मूथ है और बहुत ही अच्छे हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं keyboard के बटन रेस्पॉन्स की। तो जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है कि इसके जो बटन्स हैं वो थोड़े साइलेंट है, मतलब यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा जो है वो इसकी आवाज़ नहीं आएगी। ओनली यहाँ पर जो स्पेस बार है उसी की आपको साउंड आएगा, बाकी सारे बटन्स यहाँ पर साइलेंट है। अब देखिए मेरे पास एचपी का ये वाला keyboard है जो कि आता है इलेवन हंड्रेड रुपीज का, और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का लुक मिलता है इसका, और इसमें भी सेम इसी तरह की आरजीबी लाइट्स मिलती है। इसको भी ऑन करके दिखाता हूं।
सो, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको भी मैंने ऑन कर लिया है। अब यहाँ पर लाइट इफेक्ट्स काफी ज्यादा मिलते हैं, लेकिन ये जो लाइट्स है वो इसी तरह से रहती है, यहाँ पर कोई भी फंक्शंस नहीं मिलते हमें इसको चेंज करने का। ओनली यहाँ पर आप इसकी ब्राइटनेस को कम ज्यादा कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं इसको ऑफ कर सकते हैं, इसकी ब्राइटनेस को आप एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर कोई और ऑप्शंस, कोई और फीचर्स नहीं मिलते हैं। अब इसकी बिल्ड क्वालिटी तो यार काफी अच्छी है क्योंकि इसकी प्राइस भी ज्यादा है जैसे कि आप देख सकते हैं, लेकिन यार इसकी कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड होने के बाद में भी यार क्वालिटी बहुत डिसेंट है। keyboard की एटलीस्ट क्वालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन माउस बहुत लाइट वेट है और माउस में काफी चीप प्लास्टिक का यूज किया गया है जो देखने में ही थोड़ा सा चीप लगता है, लेकिन यूज करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये जो keyboard है वो काफी हैवी है क्योंकि इसका जो ये पूरा बोर्ड आप देख रहे हैं ये कंप्लीट मेटल का है। मैं आपको दिखाता हूँ, रुकिए। तो यहाँ पर है देख सकते हैं मेरे पास ये ईयरफोन जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं ये मैग्नेट है और मैं यहाँ पर इसको लगाकर दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं ये कंप्लीट मेटल का है और मेटल बोर्ड के साथ में आता है, जिससे कि यार बिल्ड क्वालिटी यार काफी स्ट्रॉन्ग है। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये कंप्लीट इस पर लग चुका है और आप देख सकते हैं ये कंप्लीट स्टील मेटल बॉडी के साथ में आता है। सो अगर आपको इस वाले एचपी के keyboard का Review देखना है तो इसकी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक बार से जरूर से इस keyboard का भी आप जो Review वीडियो है वो जरूर से देखना। लेकिन यार यहाँ पर देखा जाए तो ये वाला keyboard भी काफी अच्छा है, देख सकते हैं ये थोड़ा सा इसकी हाइट काफी ज्यादा है क्योंकि इसके बटन थोड़े ऊपर की तरफ है, लेकिन ये काफी मिनिमल डिजाइन के साथ आता है जो मुझे देखने में काफी अच्छा लगा। सो गाइस ये था कंप्लीट Review इंटेक्स की तरफ से आने वाले keyboard और माउस के कॉम्बो का Review, जो कि आता है intex K B double three four model number के साथ में। सो, अगर बात करें यहाँ पर फाइनल कंक्लूजन की कि क्या आपको ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, तो देखो भाई फाइव हंड्रेड रुपीज में बहुत बेस्ट डील मिल रही है, आंख बंद करके ले लो यहाँ पर। तो मैंने इसको जब लिया था तो फ्लिपकार्ट पर बिग बिलियन डेज सेल चल रही थी तो मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज में मिला, लेकिन अभी तक भी इसकी जो प्राइस है वो फाइव ट्वेंटी नाइन या I think six hundred rupees के आसपास ही रहेगी, तो डेफिनेटली से आप ले सकते हैं। सो सेम प्रोडक्ट लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर एक बार आप जरूर से चेकआउट करना। सो फिलहाल यही सब कुछ है इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी तरीके interesting informative and useful videos के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.